StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों ठीक चार साल पहले I am sure कि आप सबको याद होगा फिफ्थ ऑफ अगस्त को किस तरीके से जो Jammu & Kashmir है उसका फ्यूचर बदल दिया गया। मतलब जो Article 370 है, देखिए Article 370 कई लोग सोचते हैं पूरी तरह से हट चुका है संविधान से, ऐसा नहीं है। Article 370 अभी भी आपको संविधान में देखने को मिलेगा, लेकिन उसका जो महत्व है, उसका जो इंपॉर्टेंस था वो पूरी तरह खत्म हो चुका है। तो अभी आपको पता ही है कि यहाँ पर जो पूरा Jammu & Kashmir था वो लद्दाख जो है ये यूनियन टेरिटरी बन गया है, ये पूरा हिस्सा जहां पर गिलगित बल्तिस्तान ये सारे एरियाज देखने को मिलते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर ये जो पूरा Jammu & Kashmir है ये भी अभी यूनियन टेरिटरी बन गया है। लेकिन इसमें खास बात यह है कि यहां पर आपको जो असेंबली है वो भी आगे आने वाले समय में देखने को मिलेगी। और आगे चलकर सरकार का कहना है कि हम इसको वापस से पूरी जो, अ, स्टेट का, अ, स्टेटस है, जो राज्य का स्टेटस है वो भी दे दिया जाएगा। लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर चर्चा करूंगा कि चार साल के बाद क्या वहां पर जो से-, security situation है, सुरक्षा की जो स्थिति है वो किस तरीके से बदली है, उसका स्पेसिफिक ध्यान में रखते हुए वीडियो मैंने बनाया ताकि आपको चीजों की जानकारी हो सके। क्योंकि एक बड़ा मुद्दा था सुरक्षा की जो व्यवस्था है Jammu & Kashmir के अंदर, उसको सुधारने की बात सरकार ने कहा था, तो कितना हद तक उसमें सक्सेस मिला है वो मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं और प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी एक सिंगल बैच में करना चाहते हैं तो तीन लाइव Batch स्टार्ट हो रहा है। प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी या फिर इंग्लिश बैच, कोई भी लेना है जल्दी से हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिएगा कोड अंकित लाइव। अब ये जो अंकित लाइव कोड है इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है अगर आप इसको यूज करते हैं। और साथ ही साथ इसके अंदर live classes, personal mentorship, test series सब कुछ मिलता है, कुछ भी और लेने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। और इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए 2019 से जब से Article 370 को abrogate किया गया है उसके बाद से आपने देखा होगा स्पेशली Jammu & Kashmir के जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उन्होंने इसको इनजस्टिस ठहराया है। इनफैक्ट भारत में भी बाकी के जो अपोजिशन के लीडर्स हैं उनका भी आपने देखा होगा बयान, कई बार उन्होंने कहा है कि जो Article 370 है वो वापस आना चाहिए। खैर इसको लेकर अभी पिटीशन चल रहा है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, फाइनली जो इसकी सुनवाई है वो स्टार्ट हो चुकी है। वो देखना होगा सुप्रीम कोर्ट का यहां पर निर्णय क्या आता है। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया यहां पर आज हम बात करेंगे security situation को लेकर, किस तरह के हालात हो गए हैं। देखिए एक जो इंपॉर्टेंट चीज अक्सर आपको सुनने को मिलती थी 2019 के पहले, वो था स्टोन पेल्टिंग का। अक्सर हमें देखने को मिलता था छोटे बच्चे से लेकर कई लोग कई बार भीड़ के अंदर स्टोन फेंका करते थे, पत्थर फेंका करते थे। तो उसमें क्या गिरावट आया, देखो बताया यह जा रहा है कि जिस तरीके से security फोर्सेस तैनात की गई है, it is unprecedented. Jammu & Kashmir के अंदर बड़ी मात्रा में अभी भी आपको देखने को मिलेंगी। और सेंट्रल एजेंसी जैसे एनआईए हो गया, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जिस तरह से उन्होंने एक्शन लिया है, इसकी वजह से बताया जा रहा है कि वर्चुअली अगर आप कहें तो जो स्टोन पेल्टिंग के जो एक्सीडेंट्स होते थे, जो इंसिडेंट्स होते थे, वो ऑलमोस्ट जीरो पर आ चुका है। और साथ ही साथ जो इंसिडेंट्स होते थे टेररिज्म के, उसमें भी बड़ा डिक्लाइन देखने को मिलेगा। मैं आपको नंबर्स बताता हूं, आंकड़ा बताता हूं। आप देख सकते हो 2021 में जनवरी से लेकर जुलाई के बीच में अगर आप देखिए तो सिर्फ 76 इंसिडेंट्स हुए हैं स्टोन पेल्टिंग के। अब आप सोचोगे कि 76 भी तो ज्यादा ही हुए, बात सही है, लेकिन उसके पहले अगर आप देखोगे ना, यहां पर आप देख सकते हैं 2020 में जनवरी से जुलाई के महीने में 222 इंसिडेंट हुए थे। फिर 2019 में आप देखिए, मतलब ठीक Article 370 हटने के पहले अगर आप देखोगे तो 618 इंसिडेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो उस मामले में अगर आप देखिए तो 2021 में काफी कम हुए थे और अब तो आपको ऑलमोस्ट नील के बराबर देखने को मिलेंगे। फिर इसके साथ साथ यहां पर आप देख सकते हो कि जो इंजरीज होती थी, मतलब कि security फोर्सेस को जो चोट पहुंचती थी, इंजरीज होती थी, उसमें भी बड़ी गिरावट हुई है। 2019 में जनवरी से जुलाई के महीने में 64 इंजरीज देखने को मिला था। वहीं 2021 में आप देख सकते हो सेम जनवरी से जुलाई के महीने में 10 इंजरीज देखने को मिली हैं। फिर इसके साथ साथ जनवरी से जुलाई के महीने में 2019 में जो सिविलियंस को चोटें पहुंची थी उनकी संख्या 339 था, जो कि 2021 में गिर कर हो गया है सिर्फ 25। मतलब कहां 339 सिविलियंस को चोट पहुंचा था। आपको याद होगा ना, अक्सर डिबेट होता था पेलेट गन्स को लेकर, बैटन चार्जेस को लेकर कि पुलिस ने, आर्मी ने यहां पर लाठी से या फिर कई बार पेलेट गन्स चलाए हैं, तो इसको लेकर भी कई बार ह्यूमन राइट्स वगैरह के इश्यूज आते थे। तो 2019 के पहले आप देख सकते हो कितना ज्यादा इंसिडेंट्स होता था, लेकिन अभी इसमें काफी गिरावट आया है। फिर इसके साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं, 2022 के बाद से अगर आप देखिए तो Jammu & Kashmir एडमिनिस्ट्रेशन इस तरह के सारे डेटा कलेक्ट करता है कि law and order का सिचुएशन कितनी बार बिगड़ा, जिसके अंदर स्टोन पेल्टिंग भी शामिल है। तो आप देख सकते हो 2022 में सिर्फ 20 law and order के इंसिडेंट्स हुए, मतलब 2022 से लेकर अभी तक सिर्फ 20 law and order के इंसिडेंट्स देखने को मिले हैं। तो कहीं ना कहीं इसमें एक बड़ा सक्सेस हासिल हुआ है, जहां तक अगर हम स्टोन पेल्टिंग की बात करें and law and order situation खराब होने की बात करें। फिर इसके साथ साथ अगर हम बात करें मिलिटेंट्स को जिस प्रकार से अरेस्ट किया गया है, इसकी वजह से इंसिडेंट्स भी काफी कम हुए हैं। जैसे कि जो ओवरग्राउंड वर्कर्स होते हैं कई सारे मिलिटेंट ग्रुप्स के, आप देख सकते हैं 2019 में जो जनवरी से जुलाई के महीने में, मतलब ठीक Article 370 abrogate होने के पहले 82 अरेस्ट हुए थे ओवरग्राउंड वर्कर्स, लेकिन 2021 में आप देख सकते हो इसकी संख्या में इजाफा हुआ है, मतलब अरेस्ट ज्यादा हुए हैं, 178 के आसपास अरेस्ट हुए हैं। गवर्नमेंट का डेटा शो करता है कि इसकी वजह से जो एक्ट ऑफ टेररिज्म है उसमें भी डिक्लाइन हुआ है 32%। दो हज़ार 19 से 2022 के महीने में आप देख सकते हो, मतलब Article 370 हटने के जस्ट बाद फिफ्थ ऑफ अगस्त को जब ये हटा, तब से लेकर आप देख सकते हैं अगले 10 महीने तक, दो हज़ार, सॉरी, एक, एक साल 10 महीने तक ये आप देख पाओगे लगभग 32% का जो एक्ट ऑफ टेररिज्म है उसमें आपको गिरावट देखने को मिलेगी। और इसकी वजह से क्या हुआ है, जो मृत्यु होती थी security फोर्सेस की उसमें भी गिरावट हुई है। 52% जो डेथ है security फोर्सेस की उसमें गिरावट हुई है, और साथ ही साथ जो सिटीजन्स का डेथ होता था उसमें भी 14% की गिरावट हुई है। तो ओवरऑल कहने का मतलब यह है कि जो, अ, अ, जो टेररिज्म के एक्टिविटीज थी उसमें गिरावट हुई, और जिसकी वजह से कई लोग जो टेररिज्म के अंदर शामिल होते थे, मतलब कि जो एडमिशन होता था टेररिस्ट का, उसमें भी लगभग 14% आपको गिरावट देखने को मिलेगी, जो कि एक अच्छी बात है। देखो ये तो हमने एक अच्छी बात कर ली, पॉजिटिव साइड देख लिया, लेकिन यहां पर what about the targeted killings? I am sure कि पिछले कुछ महीने से कई बार इस तरह की खबरें आई हैं कि कई बार नॉन कश्मीरीज को, अ, कश्मीरी पंडित्स को यहां पर अटैक करने की कोशिश की गई है। यहां पर आप देख सकते हो जो spate of killings of civilians है उसमें कहीं ना कहीं आपको राइज देखने को मिलेगा, specially of Kashmiri Hindus and non Kashmiris in the valley. Valley की जब मैं बात कर रहा हूं तो मैं कश्मीर वैली की बात कर रहा हूं। तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं जो एक सक्सेस हमें दिख रहा था उस पर भी सवाल खड़ा होता है। इनफैक्ट मैं आपको बताता हूं, जब से Article 370 हटा है फिफ्थ ऑफ अगस्त 2019 के बाद से, इन चार सालों में जितनी भी सिविलियंस की मृत्यु हुई है उसमें से 50% से ज्यादा मृत्यु पिछले आठ महीने में हुई है। जी हां, ध्यान रखिएगा, पिछले आठ महीने में 50% से ज्यादा मृत्यु आपको देखने को मिलेगा इन चार सालों के अंदर। और ये, ये इंसिडेंट्स कैसे कराए जाते हैं? अगेन यहां पर पाकिस्तानी हैंडलर्स का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। बताया यह जाता है कि पाकिस्तान की तरफ से अक्रॉस द बॉर्डर कई सारे जो स्मॉल वेपन्स हैं लो कॉस्ट ड्रोन के माध्यम से वो गिराए जाते हैं और भारत में कुछ लोगों को रिक्रूट कर लिया जाता है कश्मीर के अंदर और उसके माध्यम से ये अटैक कराने की कोशिश की जाती है। There have also been attempts by militants to attack Hindu dominated areas in Jammu. देखो जो Jammu & Kashmir का जो अगर हम जम्मू रीजन देखें, जम्मू डिवीजन की बात करें, वहां पर क्या था कि पिछले काफी लंबे समय से, कई वर्षों से यहां पर अटैक देखने को नहीं मिला था। लेकिन चिंताजनक बात यह है कि वहां पर भी अब अटैक स्टार्ट हो गया है। लास्ट इस तरह की चीजें 2000 में देखने को मिली थी और 2022 का ये जो साल स्टार्ट हुआ पिछले साल से, तब से देखने को मिला है कि कई हिंदू सिविलियंस की मृत्यु हुई है जम्मू के अंदर। और यूजुअली जम्मू में इस तरह का इंसिडेंट्स पिछले कई वर्षों में, जैसा मैंने आपको बताया, वो देखने को नहीं मिला। 2021 में भी आप देख सकते हो पुलिस ने अरेस्ट किया था लगभग 20 militants and they recovered multiple IEDs, जिससे बॉम्ब ब्लास्ट वगैरह किए जाते हैं, जो कि कहीं ना कहीं हिंदू एरियाज को टारगेट करने के लिए किया जा रहा था। और सिविलियंस के साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं, कई सारे जो हमारे फोर्सेज हैं, आर्मी जवान हैं, वो भी वीर गति को प्राप्त हुए हैं। यहां पर मैं आपको बता दूं कि आपने सुना होगा कई बार जम्मू के अलग-अलग रजौरी, कई सारे डिस्ट्रिक्ट्स में अगर आप देखोगे तो वहां पर यह इंसिडेंट हुआ था। और इसमें चिंताजनक बात यह है कि जिन टेररिस्ट ने, आतंकवादियों ने यह हमला किया था, वो भागने में भी कामयाब रहे, उनको पकड़ना मुश्किल हो जा रहा था। कई बार जंगल वगैरह में वो छुप जाते थे, अटैक करते थे रोड पर और जंगल में जाकर छुप जाते थे। तो इस तरह की जो इंसिडेंट्स हुए ना, कहीं ना कहीं वहां पर सवाल उठता है और सरकार को इसको लेकर कहीं ना कहीं ध्यान देना चाहिए और काम करना चाहिए। तो ये पूरी ओवरऑल सिचुएशन है। खैर, यहां पर एक और मैं आपको चीज बताता हूं, जो एलजी साहब हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, उन्होंने यहां पर यह कहा कि Jammu & Kashmir में अब इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर बड़ी तेजी से काम हो रहा है। देखिए, मेरा ऐसा मानना है और ज्यादातर एक्सपर्ट्स का यही मानना होता है, किसी भी रीजन में अगर आपको शांति चाहिए, डेवलपमेंट कराना हो, आप सिंपली वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर बड़े तेजी से फैलाइए। और एलजी साहब का कहना है कि सोशल सेक्टर हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो गया, उन सभी पे काम चल रहा है। जैसे कि हाईवेज एंड टनल प्रोजेक्ट्स अगर आप देखोगे तो इस समय 1.5 लाख करोड़ के यहां पर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं Jammu & Kashmir के अंदर। जो रूरल रोड्स बनाए जाने हैं प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत, तो Jammu & Kashmir का नंबर पूरे देश में इस समय तीसरे नंबर पर है। यहां पर हर दिन 20 किलोमीटर रोड बिछाई जा रही हैं और इसके साथ साथ 5 नए पावर प्रोजेक्ट्स अंडर कंस्ट्रक्शन है, जिसकी वजह से Jammu & Kashmir में अभी अगर हम करंट जनरेशन कैपेसिटी देखें पावर प्रोडक्शन की तो 3450 मेगावाट है। और अभी ये जो 5 नए पावर प्रोजेक्ट्स लगाए गए हैं इससे 32 में 100 मेगावाट ये और एडिशन हो जाएगा, मतलब ऑलमोस्ट डबल हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट सरकार लेकर आई है, इसके ऊपर काम चल रहा है, ये मदद कर सकता है और ज्यादा सुरक्षा लाने में Jammu & Kashmir के अंदर। तो लेट्स सी आपका क्या सोचना है इसको लेकर। आज 4 साल पूरे हुए थे, एनिवर्सरी था, तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर डेफिनेटली बताना चाहिए आपको। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन Indian polity से रिलेटेड है, दैट इज आपको बताना है कि कई बार आपने देखा होगा सुप्रीम कोर्ट रिट इशू करता है हेबियस कॉर्पस। ये जो हेबियस कॉर्पस जारी किया जाता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, ये कौन से संविधान के आर्टिकल के वॉयलेशन पर किया जाता है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं कई बार, और अगर आप वहां पर नहीं हो को, कोई बात नहीं, बाकी जगहों पर आप मेरे से सोशल मीडिया पर आप जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम और, अ, इंस्टाग्राम दोनों जगह आपको क्विजेस मिल जाएंगे। एंड जैसा कि मैंने अब आपको बताया, कोई भी अगर आपको बैचेस देना हो प्योर हिंदी इंग्लिश या फिर English batch, simply use the code Ankit live हमारे वेबसाइट ऐप पर, और उसमें आपको सबसे कम दाम पर ये बैचेस मिल जाएंगे। बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाला है 11th ऑफ अगस्त को। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।